हाई प्रेंद्स इस प्रापसर कार्तिक त्रिवेदी वाचिंग में यूटीब चैनल आज हम जो देख रहे है वो वैंट टाइप कंप्रेसर या इसको वैंट टाइप ब्लोवर भी बुला जाता है तो आप यहां पे फिगर में देख सकते हो this is Vand type compressor तो यहां पे आप देखा हो कि यहां पे एक जगा पे इनलेट है जहा पे एरिका सक्षन होता है और दुसरी जगा पे डिलेवरी है तो वहां पे जो प्रेस्डर होती है उसको बहार निकला जाता है तो यह rotary compressor के अंदर second type का compressor ह जिसका नाम हमने देखा है कि it is van blower, v-a-n-e, it is van blower, ठीक है, so अब देखते हैं कि इस तरी किसे working करता है, तो आप जो पहले part को समध लेते हैं, तो यह पहले आप देख लो, यह पूरा का पूरा आप जो देख रहा हो, that is cylindrical casing है, so this is the hole is cacing, ठीक है, this is all is casing, आप जो देख रहे हो, ठीक है, so the first part is cacing, जो outer part आप को दीख रहा है, that is the casing, अब दूसरी चीज, आप जो यह देख रहा हो, यह गोल, यह rotor है, यह घुमने वाला है, यह जो portion आप जो देख रहा हो, this is the rotor, ठीक है, फिर तिसरा पार्ट हम देखते, तिसरा पार्ट हमारा ये है, तिसरा पार्ट जो हमारा है, वो है, spring-loaded van slides in slots cut in rotor dump, आपको नहीं समझ मैं कि क्या बूल रहा है, मैं आपको easy way में इसको समझा देता हूँ कि क्या बूलना चाता है, ये जो आप देखर हो, this is the van, ये van है, ठीक है, इसको blade भी बूला जाता, you can say van, अब ये जो आप जो black color का portion देखर हो, ये बता रहा है, कि ये जो van से, वो spring के साथ connect होती है, spring के साथ, यानि, ये जो van है, वो in and out हो सकती, अगर ये इतनी है, आगे जाके जगा, अगर इतना van है, ठीक हो, ये जो Sam van है, इसको मैं यहाँ पर draw क ठीक है, मालो, अभी मैं आपको अच्छी तरीके से चलो, एक छोटा सा, इस तरीके से कुछ लेते है, ठीक है, लाइक दिस, अब ये देखो, यहाँ पर इतना, इतनी जगा है, तो when इतना होगा, फिर जैसे आगे घुमता जाएगा, यहाँ पर इतना होगा, अब देखो, य इस तरीके इतनी स्प्रिंग है, जो when है, वो इतनी है, अभी स्प्रिंग के साथ कनेक्ट होगा, आगे जगा ज्यादा है, तो इतनी बड़ी भी हो जाएगी, अगर आगे जगा कम है, तो फिर छोटी भी हो जाएगी, तो in and out, in and out, in and out, यह पूरा in and out, in and out, जैसी जगा, व फिर कम फिर कम कैसे होगी तो यह सैब की वजह से होगी वह यहाँ पर जैसे आगे जगा बढ़ी हागी तो उसको एक्सपांट संगे क्यों स्प्रिंग के हो तो एक्सपांट हो जाएगी अगर जगा कम आगी तो वहाँ से सामने जगा नहीं हो तो वह उसको compress करेगी तो size कम हो जाएगी ठीक है तो इस तरीके से पूरा चल रहा है तो आपको इतना पता होना चाहिए अब होगा क्या इसमें होता है कि air यहां से enter होता है फिर यहां पर enter होने के बाद आगे जाएंगा आगे जाएंगा देखो अब यहां पर यहां पर air trap होने वाली ठीक है आप जो देख रहे हो कि यहां पर air suction करेगी और v1 यह जो v1 लिखा है वहां पर trap हो जाएगी है तब देखो यह volume जाद है जाद है जाद है पर जैसा आगे आड़ होगे यह वी 2 पर आ जाओगे तो वोल्यूम के साओ कम हो रहा है कम हो जो trap air है वो यहां पर कम volume है तो उसका क्या होगा compression होगा क्या होगा compression होगा तो अब जो compressed air होगी फिर उसको यहां से बहार निकल जाएगा तो इस तरीके से पूरा काम करेगा so this is due to the reduction in volume आपको compressed air यहां पर मिल जाएगी चलो ठीक है उसको आगे थोड़ा देखते तो यहां पर आगे बढ़ते इसको यह मैंने पूरा करके दिखाया हुआ है अलग-अलग स्टेज में आपको यह बी-सी-ड आपको दिखा यहां पर आगे देखे है इतनी बढ़ गई अब यहां पर आरही है तो यहां पर आप फिर अगर जगाओ कम है तो इन जगा ज़्याद है तो आउट ठीक है तो इस तरीके से पूरा का पूरा चीज काम करने वाला है आपका सबसे पहले हम यहां पर देखने वाला है फिर वो आगे बढ़ेगी फिर यहां पे आई फिर आगे जाके यहां पे आएगी फिर यहां पे आएगी तो आप देखो कि इस जगा पे वोल्यूम कैसा है इसके जगा पे यहां पे देखो आप वोल्यूम कैसा है कम है ठीक है तो एर इस तरीके सा आगे बढ़ रही है पहले अगर यह जो पार्ट है वो compression of the air दिखा रहा है ठीक है और फिर यह compressor यहाँ सा delivery से कहाँ चली जाएगी बार और दूसरी चीज़ आपको यह भी देखने जानी है अगर जैसे कि आप blade 6 को देखो ठीक है फिर जगा कम है तो देखो जगा ज्यादा है वहाँ पर बड़ी है जैसे अगे जगा कम होगी वो कम हो जाएगे फिर यहाँ पर 6 की size देखे यहाँ पर 6 की size तो मैं समझ मारा in and out या या नी यह out खीक है जगा कम होई in कैसे in and out होगा क्योंकि जब यह जो outer आपकी वेन है देखे इस तरीके से मैं आपको समझाता हूँ कि इस तरीके से उसका पूरा in and out होगा तो देखो यह cylindrical casing है ठीक है आपका और यह rotor है तो rotor में इस तरीके से होगा तो even यहाँ पर जगा कम है तो वो compress कर देगा यहाँ पर जगा जाद एक्सपांड हो हो जाएगा compression हो जाएगा यहाँ पर सक्चन होता है आगे जाती आगे जाती आगे जाती है और क्या होता हैator सिलेंड्री के बीच क्यों यहाँ पर ट्रेप हो जाती हो फिर यह रोडूम में